इस और देखें यह होता है या कैम्रा ने km लियुक्त करना रहे कोई किसी के लिए मना नहीं है आप किसी के लिए तो आप सर अल्राउंडर है या आ डौने करता है जोंहों संने टुनीं व्रल्न यहाप्र शाल्ब लचर और अलेख मैं हूं रजा खाकि आज के व्लॉग में आप सब का वेलकम करता हूँ और अब होगा आप सब खेरियास ओंगे और आज हम मौझूद है अजगर इरी शाह स्टेडियम में जो के नोर्फ आजड़ाब का सबसे बहत्रीन एंच जो कि आज हम यहां पर आयां और यहां पर हम आपको इस स्टेडियम का विजिट भी कराते हैं और लोगों से इंशालला कोशिश करते हैं कि बाद भी करें डॉक्टर सेयद मौहमद अली शाह पविलियन यह पविलियन है मतलब करसिंग रूम है यहाँ पर और यहाँ पर जो प्लियर्ज है वो यहाँ पर आके रेस्ट करते हैं और यहीं पर चिंडिंग रूम भी है उनका और चलते हैं आपको यहाँ पर जैसे मैंने आपसे कहाता है कि यहाँ पर कोई लीग चल ला है तो वो भी दिखाते हैं आपको और कोशिश करते हैं कि किसी प्लेयर से हम बात कर सकें तो बेहतरीन हो जाएगा इस वक्त और आप देख सकते हैं कि प्लेयर जो है यहाँ पर कंप्लीट किट के साथ जो है यहाँ पर इस वक्त खड़े हैं एनिगरेटेट वाय वसी मकरम फर्स दो 1997 तो यहां पर हमारे कुछ प्लियर्स भी है असलाव अलेकुम सबसे पहले आप अपना नाम बता है मुझे सर मेरा नाम मुहमद नवाज है और नवाज बादर के नाम से जाना जाता हूं नवाज बादर तो आप सर और राउंडर है या या अच्छा तो इस वक्त आप यहां पर मौझूद है तो कौन से सबस्ट मैच चलना है तो रमजान है तो रमजान लिग सब्सक्राइब और यह अर प्रोटक्शन को नाम से और यह हमारा लीग का पहला में तो यहां पर जो है हैं और हम आगे चलते हैं आगे भी दिखाते हैं आप ये डॉक्टर सेयद इमरान इलीशा पबिलियन तो यहां पर भी है और हम आगे बढ़ते हैं कि कुछ जो है वो लैप टॉप पर बैठे हुए और कुछ काम चल रहा है तो हम लेकर चले हैं वो भी दिखाते हैं कि क्या हो साओ इसने कि वीडियो के कवरिज हो रही है थी क्यूंकि कैमरे भी लगे में हैं तो तो । तो बढ़ते हैं आगे और चीजह आपको पूशिश करते हैं आपको अच्छी चीजह हम आपको दिखा सकें तो उपर चलते हैं उपर यह वहाद को करते है्ँ उपर से आप paar यारी डिकार तो चलते है ऑप जबर्दस भाई तो हम उपर आ चुके है क्या बात है जबर्दस यहां से मैज देखने कर दो नहीं वाज़ा है भाई क्या बात है अभी इसके उपर भी है तो इसके उपर भी हम चलते हैं और इसके उपर से हम कोशिश करते हैं कि कवर करें तो इन्शालला पढ़ते हैं क्या बात है अच्छा यहां कि सीडियां फूरी सी गोल गोल यहां पे कुछ फैमिली भी आई हुई है मैज देखने के लिए और उपर से देख रही है क्या बात है यहां का जो भी यहां से जबर दस बेटप्रीम इस। जो है वह भी आता है यहां से चले नीचे चलते हैं जैनाब आदम इस और नीचे उदर रहे हैं यहां पर प्रैक्टिस भी चल लगी है और जबर्दस भाई प्लियर्ज लोग यहां पर खाने पीने की अब यह बच्छे यहां पर मैच देख रहे हैं अधम्यूद्ध कैसे हैं खेरियस हैं असलम अलाकॉम कैसे हैं खेरियस हैं खाना बिसम लाव बिसमिल्ला एक तो इस वक्ता चल ला है कि या बात है तो रोजा नहीं खोला था अचाठा चले मैइज लिट्रिली मैह खीट कर कह रहा हूं कि जो मर्दा मैं समझता हूँ, जो TV में देखने कहना वो वैसे यहां देखने का नहीं आता क्योंकि बाहरे दूर होता है तो इसलिए थोड़ा सा मुश्किल होती है देखने में अगे आप देखेंगे कि मोहिन खान स्टेंट बनावा है, यहीं आफरीजी पिनावा है तो लोग यहां पर आके बैट कर प्लियर्स को और उनको उनके होसला अफजाई करते हैं कि जब six लगता है या आउट होता है तो उसक्त होसला अफजाई तो नहीं करते लेकिन जब चौका या च्छका लगता है तो होसला अफजाई भी करते हैं किये कि इन जो आए करते हैं मतलब और होना भी चाहिए होना भी यहीं चाहिए देखे कितना बड़ा है इसमें मैं समझता हूँ कि अच्छा खासा जो है क्राउड वो आज आता होगा तो आगे चलते हैं आगे जो है आपको वो जगा भी आज मैं आपको दिखाऊंगा जहां से कमेंटरी होती है अब यहाँ पर जो है प्लेयर्स पर खाड़े में सत्व अलेकोम मैं कैसे खेरियस है लग सबर्दस हई दो विचारे पॉंटरी पर खड़े में हैं और जबर्तस और यहां पर उसामा भाई सुल्म कैसे खेरियस है तो कैसे चला लाक फ़ाहत वारे कंटरोल ले जबर्दस भाई तो जीत की पक्की है के जीत जाएंगे इंशाल्ला इंशाल्ला चलें वह बैस्ट आफ लाग और यहां आते हैं यहां पर लगिए मरहूम डॉक्टर मौमद अली शा की तस्वीर और परवर्दिगार इनकी मफ़रत फरमाए बहुत अच्छे इंसान थे और यह स्टेडियम गालबन इनी के नाम से है और यही इसको उन भी करते थे यहां पर हमारे साथ जो है फरुख है तो फरुख यह जो स्टेडियम है अजरव यह अली शा यह गालबन आप ही इसको देख रहे होते हैं जी-जी स्लामогBob क्या है, मैं अलीकुम्सेला हूं अकैड़मी कोच हूं अठर आध के शिलाता हूं राओंड हे सभ टॉर्नसमेंंट के मैच उते हैं टॉर्नसमेंट के मैंच हfer अगैड़मी हानो आधर कोच हूं तो यहां पर आप चोटे बच्चे भी हैं और बड़े बच्चे और अंडर 10 अंडर 15 यह बच्चे हैं मुझे कब फिट करा रहे हैं कोई किसी के लिए मना नहीं है बच्चे हैं और फिट भी हो चुस रहें तंदुरस रहें बढ़ते आगे फरुग बढ़ते हैं क्योंकि हमें वहां पर उस जगह पर भी जाना है जहां से कमेंटरी मतलब होती है और आज मैच हो रहा है लेकिन गालबन कमेंटरी का कोई सीन है नहीं लेकिन फिर भी आपको आज हमने बहुत करीब से आपको दिखाए और यहां पर भी बड़ी अच्छी नेट प्रेक्टिस हुए वो चल रही है वो भी इंशाला कोशिश करेंगे के आपको दिखाएं कि यह वो जगा है जब जहरे पूरा एक कमेंट्री का वह लगता होगा तो माइक वाइक सारी चीज जो है वो यहां लगती है जो पूरे ग्राउन ऑन में जो है कमेंटेटर के जो ओवास मूझति है तो यह है प्यू Best पर दिखाते हैं आपको आप चलते हैं नेट की तरफ नेट जहां पर नेट प्रैक्टिस हो रही है तो जनाब नेट प्रैक्टिस चल लही है तो देख सकते हैं कि नेट प्रैक्टिस जो है वो चल रही है इस जबर्दस तरीके से चलें आगे बढ़ते हैं अच्छा जी अब आगे बढ़े तो इकबाल कासिम स्टेंड जो है वो भी महजूद है वही के क्राउड जो है जो लोग है वो यहां पर आके बैठते हैं जिसको जहां जगा मिलती है उसे साब से मतलब वह यहां पर बैठते हैं तो यह पूरा जो है बोगत अच्छा एंवार्मेंट हैं बहुत अच्छा मतलब तरी है और अपदेखे हैं यह होता है या कैमरी ने रिकॉर्ड कर लिये या ऊट हो लिक्त existenti अच्छा यह एक वाल कास भी यह यह आप है फारे भाई लोग बैटें स्लाव लेकुम कैसे भाई खेरियस से हैं आउट बड़ अच्छा किया तो अच्छा किया और अच्छा केमरे के कैमरे ने देख भी लिया कि जैसी वह यकीन हो गया फपको के बाद आउट हो गया है और यह तो हम तो व्लॉग बना रहे हैं तो चलती रहती है और लोग बहुत अच्छे हैं आपर बहुत मिलंसार बहुत मौपती लोग है अच्छा यहां पर हम आए तो यहां पर भी बनावा है वही पब्लिक के लिए तो बहुत अच्छा में अच्छा आप यहां से देखें आप ड्रेसिंग ड्रेसिंग रूम जो है कितना जबर्दस लग रहा है इस वक्त क्या बात है तो यह है सलीम यूसुप स्टेंग तो यहां पर वह जो है वो क्राउड आता है और आन कि आए भी धोड़ोसा अपने आप को हाशे जयाव हुआ कर रह खर रहे है और छूड़सा रेलेक्स करने के लिए भी तो पूरा अपया आपको झो हमने वक्त कराया एक जल्टब आपको काईंटीन की भी दिखाते है तो यह दिखाते लोगूं स्लाम अलेकों कैसे हैं खेरि लोग जो हैं हाथ भी हिला रहे हैं पब्लिक इस वक्त वहाँ पर बैठी वी है और यह आपका ड्रेसिंग रूम यहां से हमने अपनी वीडियो का हास किया था और लेफ्ट पर जाएं तो यह है कैंटीन कैपिटेरिया है जहां पर पानी की बॉटल्स जूस डिस्केट्स समोसे मतलब हर चीज जो आपको मतलब नीड होगो यहां पर अल्हम्द्लिल्ला मिल जाती है तो तो चले हम आपको करीच से भी दिखाते हैं यह हम आ गए कैंटीन के अंदर मतलब अब भी आए नहीं है अब हम जा रहे है कैसे हैं फिर्यसे कैसे खरियुसे खांके मतलब गरम-गरम समोए कैया बात है डूस पठी चाह recorded है यहां पर स्वालेकों कैसे हैं खेरेसे हैं आपको तमाम तक्रिबन ब्रैंक्स की जो हैं आपे बिस्किट्स भी मिलेंगे जूज हर चीज में तब यहां पर हैं तो सफाई का बड़ा खाल रखा गया है आपर जबर बस तो बड़ते हैं आगे करता हूं कि यह व्लॉग आपको पसंद आया होगा बहुत कोशिश की कि आपको जादा से जादा चीज़ें दिखाऊं और जो बाते होगी मैं आपको बताऊं तो मैंने फर्रुग भाई से आपको चीज़ें भी मैंने इनसे पूछ की भी बताई और जहां तक मेरी जानकारी थी भूसके भी मैंने आपको और आप लोग भी देखें और इंशालला मुलखात हो ये नेक्स व्लोग में खुदा आफिस